हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? I hope भाई हमेशा की तरह आप लोग गर्दा उड़ा रहे होगे। और आज गर्दा उड़ाने के लिए भाई हम लोगों के पास ये तीनों फ़ोन है, सैमसंग का A34, वीवो का V27 और इस सेगमेंट का भाई सबसे ज़्यादा successful phone Nothing Phone 1। तो ऐसे अगर आपको किसी और फ़ोन के साथ कंपैरिजन चाहिए इस सेगमेंट में तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। और हम इन तीनों फ़ोन्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। हम लोगों ने देखा था Vivo V27 Pro बहुत ही ज़्यादा बेटर परफॉर्म किया था। सारा कुछ देखेंगे कि डे टाइम में, लो लाइट में, कौन से टाइम में कौन सा फ़ोन बेहतर काम करता है। ज़्यादा प्रीमियम इन हैंड हम लोग को नथिंग ही फील होता है। उसके बाद वीवो फील होता है, वीवो में कलर चेंजिंग बैक है और नथिंग में जो है ग्लिफ लाइट इंटरफेस मिलता है। सैमसंग में आपको कुछ भी नहीं मिलेगा, प्लास्टिक बैक है, प्लास्टिक फ्रेम है, सब कुछ सबसे नीचे लेवल का क्वालिटी यूज़ किया गया है। तो आप बताओ कमेंट करके आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट ज़्यादा रखता है। सैमसंग को एक चीज़ जो है स्पेशल बनाता है वो है इसका I P sixty seven rating, जो कि आप बारिश और डस्ट वगैरह में आप थोड़ा बहुत यूज़ कर सकते हो, आपको उसमें पानी वानी जाने का चांसेस काफ़ी कम है। I P fifty three है हम लोग को Nothing Phone 1 में, लेकिन वीवो में आपको कोई भी I P certification नहीं मिलेगा। बात करते हैं कैमरा का, जिस जगह सैमसंग जो है बहुत ज़्यादा अपने आप को डाउनग्रेड करते जा रहा है। इसमें 48 मेगापिक्सल का एफ वन पॉइंट एट वाला ओ I S मिलता है, ओ I S तीनों ही फोन में है। वीवो और नथिंग में सेम सेंसर है I M X seven sixty six, जो कि सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल सेंसर है इस सेगमेंट का। सैमसंग जो है वन बाई टू इंच का सेंसर है, जो कि बहुत छोटा सेंसर है। तो वो देखते हैं भाई प्राइमरी कैमरा में कितना स्टैंड कर पाता है इन दोनों के सामने अपने सॉफ्टवेयर के साथ। वीवो में आपको नेचुरल कलर का एक मोड मिल जाता है कि अगर आपको नेचुरल कलर्स ज़्यादा पसंद है, बूस्टेड कलर्स नहीं पसंद हो, तो आप इसको ऑन करके रखो।
तो अगर डे टाइम फोटोज़ का बात करें तो सारा ही फ़ोन काम अच्छा करता है। नेचुरल मोड नहीं है वीवो में तो आपका कलर थोड़ा बूस्ट करेगा, लेकिन वीवो में फ्लेयर्स अब थोड़ा बहुत दिख जाएगा। अगेंस्ट द लाइट वाले फोटोज़ में डिस्कस करते हैं और आगे सभी फ़ोन को मतलब ये बोलेंगे कि काम बहुत अच्छे तरीके से किया है। एकदम सैमसंग का कलर साइंस सबसे तगड़ा लगा हमको। कलर साइंस के मामले में सैमसंग जो बेस्ट है, थोड़ा बूस्ट लगता है लेकिन भाई बेस्ट है। यहाँ पे आपको तीनों ही फ़ोन में शैडोज़ वाले पार्ट में आपको नॉइज़ दिखेगा। तीनों ही फ़ोन वैसे शैडोज़ में थोड़ा थोड़ा नॉइज़ रखता है, बहुत ज़्यादा अगेंस्ट द लाइट ब्राइट हो तो। वीवो जो है थोड़ा सा ब्राइटनेस कभी कभी ज़्यादा रखता है, नथिंग भी कभी कभी ब्राइटनेस ज़्यादा रखता है, लेकिन एक्सपोजर सबसे बेस्ट हैंडल करता है सैमसंग। लेकिन इस जगह पे भाई स्ट्रगल कर गया, क्योंकि भाई एच डी आर देखो यहाँ पे प्रोसेस नहीं कर पाया, वीवो जो है यहाँ पे वो फोकस भी नहीं कर पाया, लेकिन नथिंग सबसे अच्छे तरीके से सब कुछ हैंडल किया है। यहाँ पे भी आप देखोगे तो सैमसंग बहुत अच्छे तरीके से हैंडल किया है। कलर साइंस जो है सैमसंग का वो बहुत बढ़िया है। इवन नथिंग जो है थोड़ा सा ब्राइट करने में लग गया है। शार्पनेस के मामले में वीवो जो है बेस्ट है, शार्पनेस सबसे ज़्यादा आपको वीवो दे देगा, लेकिन लो लाइट में जो है सैमसंग बिल्कुल भी आपका स्टैंड नहीं कर पाता। लो लाइट के लिए भाई आपको क्लियरली वीवो, इवन फ्लैश वाला फोटो हो या नॉर्मल फोटो हो, कहीं ज़्यादा वीवो बेहतर रिजल्ट देता है। तो इसीलिए डे टाइम में तो बोल सकते हैं कि सैमसंग बहुत अच्छे तरीके से काम किया, नथिंग बहुत अच्छे तरीके से काम किया है, लेकिन भाई डे टाइम के अलावा लो लाइट वाले फोटोज़ में आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन जो है वो है वीवो।
तो हम शटर लैग देखते हैं भाई, नथिंग का बहुत ही ज़्यादा स्लो है, शटर लैग बहुत ज़्यादा मिलेगा। वीवो में काफ़ी फास्ट है। अब सैमसंग भी बहुत स्लो, वीवो काफ़ी फास्ट है। अब देखते हैं कौन कितना फ़ोटोज़ ले पाया है इतने देर में। तो हम अगर देखें तो एक दो तीन फ़ोटो लिया है सैमसंग। वीवो जो है वो भी फ़ोटो लिया है, लेकिन काफ़ी अच्छा है, मतलब छः सात फ़ोटो ले लिया आराम से। नथिंग जो है एक दो तीन, तीन फ़ोटो बस। तो वीवो सबसे कम शटर लैग देगा।
तो अगर पोर्ट्रेट शॉट्स का बात करें तो यहाँ पे क्लियरली हमको कलर साइंस जो है सैमसंग का ज़्यादा बेटर लगा। वीवो जो है थोड़ा बूस्टेड है और वीवो का एक प्रॉब्लम भाई बहुत जगह पे ले नहीं पा रहा था वो मोड को, मतलब पोर्ट्रेट मोड नहीं ले रहा था, बंद हो जा रहा था अपने आप, पता नहीं क्या हुआ था। आई होप सॉफ्टवेयर अपडेट्स में ठीक करे। ओवरऑल हम बोलेंगे कि सैमसंग जो है हमको बहुत ही अच्छा लगा। एज सिलेक्शन सैमसंग का जो है बहुत अच्छा है, नथिंग का भी एज सिलेक्शन, वीवो का एज सिलेक्शन थोड़ा सा बेहतर हो सकता है। वीवो में टू एक्स भी आप ले सकते हो, वो भी चीज़ है। यहाँ पे भी देखो वीवो छोड़ दिया है, पोर्ट्रेट मोड नहीं ले पाया है। बाकी सारे फ़ोन्स बहुत अच्छे तरीके से हैंडल किया। इवन नथिंग का जो हमको ये लगा कि कलर साइंस जो है वो थोड़ा सा ब्राइट करता है, लेकिन भाई वो ये एज सिलेक्शन काफ़ी अच्छा है। कलर्स वगैरह में सारा कुछ में हमको सैमसंग जो है एक्सपोजर हैंडलिंग में ज़्यादा अच्छा लगा है। यहाँ पे आपको वीवो भी बहुत अच्छा काम किया है। वीवो का भी अगर पोर्ट्रेट मोड ले लेता है तो काफ़ी अच्छा काम करता है और इस वजह से लो लाइट में बहुत ही तगड़ा फोटोज़ दे पाता है वीवो। इस वजह से हम डेफिनेटली वीवो को चूज़ करेंगे और टू एक्स भी ले लेता है। आई होप कि सॉफ्टवेयर अपडेट्स में थोड़ा ठीक कर दिया जाए इसको।
वी, वीवो में जैसे देखिए कि क्या प्रॉब्लम हो रहा था कि जैसे कि ये सब बोके वाला फ़ोटोज़ है जिसमें आप बोके वगैरह कंट्रोल कर सकते हो, नीचे बोके का ऑप्शन है, यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हो। लेकिन इस फोटो में आप देखोगे तो इसमें कोई भी बोके का ऑप्शन नहीं आ रहा है। और हम अगर इन्फॉर्मेशन में जाते हैं तो यहाँ पे आप देखिए एफ सिक्सटीन, मतलब ये बोके मोड में कंट्रोल होता है, एफ सिक्सटीन इतना अपर्चर नहीं होता है, तो ये ऑटोमेटिक हीट होके हो रहा था या फिर क्या प्रॉब्लम था ये नहीं समझ में आ रहा था। तो इस चीज़ को वीवो को ऑप्टिमाइज करने का बहुत ज़्यादा जरूरत है। नथिंग और सैमसंग में तो वन एक्स मिलता है पोर्ट्रेट मोड में, लेकिन वीवो में जो है वन एक्स और टू एक्स दोनों ऑप्शन है। ये डिजिटली काम करता है, लेकिन अच्छी बात है एडवांटेजेस आपको मिल जाएगा यहाँ एच डी आर वगैरह सबका ऑप्शन है।
वैसे इन तीनों फोन्स में सैमसंग इकलौता है जो आपको सिम कार्ड के साथ साथ मेमोरी कार्ड लगाने का भी जगह दे देता है। सैमसंग जो है पहली बार हम देख रहे हैं कि इस सेगमेंट में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड दे रही है। पहले हम सैमसंग को इसीलिए अप्रिशिएट बहुत ज़्यादा करते थे। अगर आप बीस हज़ार के भी फ़ोन लेते थे पहले तो उसमें आपको अल्ट्रा वाइड जो है बारह मेगापिक्सल का मिलता था और फोर के अल्ट्रा वाइड पे मिल जाता था। यहाँ पे सैमसंग भी बाकी फ़ोन्स की तरह आठ मेगापिक्सल लेके इसको बहुत बड़ा डाउनग्रेड की है। वीवो जो है आपको वो भी आठ मेगापिक्सल है, लेकिन उसका क्वालिटी हम लोगों ने देखा था ट्वेंटी सेवन प्रो में काफ़ी अच्छा था। लेकिन वह नथिंग इस जगह पे कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती है। नथिंग पचास मेगापिक्सल का जेन वन सेंसर के साथ बहुत तगड़ा वाला हार्डवेयर का एडवांटेज दे देती है।
तो अगर अल्ट्रा वाइड का बात करेंगे तो यहाँ पे दिख रहा होगा कि वीवो जो है वो बहुत ज़्यादा ब्राइट कर चुका है, अगेंस्ट द लाइट स्ट्रगल करता है। सैमसंग भी स्ट्रगल तो करता है लेकिन फिर भी लाइट्स को अच्छे तरीके से हैंडल किया। सबसे अच्छे तरीके से लाइट हैंडलिंग जो करता है वो नथिंग है, क्योंकि भाई उसका सेंसर ज़्यादा कैपेबल है, यहाँ पे भी आपको दिख रहा होगा। लेकिन सेंसर के बावजूद मतलब थोड़ा सा शार्पनेस के मामले में हमको लगा कि ओवर शार्पनिंग करता है नथिंग। कलर बहुत ज़्यादा बूस्ट कर देता है सैमसंग, भाई शैडोज वाले पार्ट में तो बहुत ज़्यादा नॉइज़ है। ओवरऑल हम बोलेंगे वीवो का कंसिस्टेंसी थोड़ा सा ख़राब है, यहाँ पे स्काई को अजीब तरीके से कलर कर दिया भाई। उस मामले में डेफिनेटली हम बोलेंगे कि भाई नथिंग जो है कलर्स थोड़ा सा नेचुरल दे रहा है, शार्पनेस भी दे रहा है। सैमसंग जो है बहुत ज़्यादा बूस्ट किए हुए है, तो ये थोड़ा सा है कि अगर आपको बूस्टेड कलर पसंद है तो आप सैमसंग प्रीफर कर सकते हो। वीवो जो है बीच वाला है, उसमें आप कुछ बोल नहीं सकते हो बहुत ज़्यादा, कभी अच्छा रिजल्ट देता है कभी गड़बड़ कर देता है।
आठ मेगापिक्सल के हिसाब से सैमसंग और वीवो ठीक ठाक काम किया है। पचास मेगापिक्सल के हिसाब से नथिंग जो है और बेहतर रिजल्ट दे सकता था। यहाँ पे देखो कितना ज़्यादा शार्प करने के चक्कर में फोटोज़ को कंप्रेस कर दिया। ओवरऑल हम अगर जूम करें सारे फोटोज़ में तो यहाँ पे हमको सबसे ज़्यादा शार्प तो भले ही आपको दिख रहा होगा कि नथिंग जो है शार्प है, लेकिन क्वालिटी के मामले में भाई थोड़ा सा कमज़ोर है। लेकिन भाई ये बड़ा सेंसर भाई लो लाइट में मैजिक करता है। यहाँ पे आपको दिखेगा क्लियरली कि कहीं ना कहीं बाकी दोनों फ़ोन से बेहतर रिजल्ट दे देता है। ये नहीं बोलेंगे कि बहुत अच्छा काम किया है, पचास मेगापिक्सल के हिसाब से और बेहतर कर सकता था, लेकिन इन दोनों फ़ोन से बेहतर रिजल्ट देता है। इवन सैमसंग भी काफ़ी हद तक ठीक ठाक रिजल्ट दिया है। वीवो जो है थोड़ा शार्पनेस को ख़त्म कर देता है। तो इन सब चीज़ों में थोड़ा सा जो है हम बोलेंगे कि नथिंग ही आप देख सकते हो अगर आपको अल्ट्रा वाइड पसंद है तो। तो अगर आउटडोर ब्राइटनेस का बात करेंगे तो हमको सबसे ज़्यादा ब्राइट जो डिस्प्ले लगा वो सैमसंग का लगा है, सेकंड में वीवो है और थर्ड पे नथिंग है। नथिंग भाई बहुत कम ब्राइटनेस फील देता है, मतलब आपको आगे चल के धूप में अगर आपको यूज़ करना है तो यहाँ पे नथिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करेगा।
तीसरा कैमरा हम लोग को वीवो और सैमसंग में दोनों है मैक्रो का। सैमसंग में पाँच मेगापिक्सल, वीवो में दो मेगापिक्सल। नथिंग में अल्ट्रा वाइड ही मैक्रो जैसा काम करता है, ऑटो फोकस है उसमें। वैसे ओएस का बात करें तो यहाँ पे सबसे बेस्ट मेरे लिए पर्सनल एक्सपीरियंस के मामले में वन यूआई है, लेकिन इसमें हमको कहीं कहीं भी थोड़ा सा लैग दिखा है। वीवो तो भाई यहाँ पे ओएस के मामले में पीछे रह जाता है। वैसे आप डिसेबल कर सकते हो, ब्लोटवेयर सैमसंग और वीवो में भर भर के मिलता है। सबसे क्लीन ओएस जो आपको एक्सपीरियंस मिलेगा वो हम लोग को नथिंग में ही है, सबसे क्लीन ओएस मिलता है और कहीं ना कहीं ये बहुत स्मूथ काम करता है। तो वही फ्रंट कैमरा के मामले में वीवो जो है 50 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देता है ऑटो फोकस के साथ, ये इसका बहुत बड़ा एडवांटेज है। यहाँ पे 4K आपको मिल जाएगा फ्रंट कैमरा में, सैमसंग में भी 4K मिल जाता है, सैमसंग 13 मेगापिक्सल का है और नथिंग जो है 16 मेगापिक्सल का है।
तो अगर फ्रंट कैमरा का बात करेंगे तो तीनों ही फ़ोन देखिए काम बहुत अच्छा किए हुए हैं। वीवो जो है अलग लेवल पे शार्पनेस वगैरह सारा कुछ हैंडल कर पाता है क्योंकि भाई हाई मेगापिक्सल है और वाइडर व्यू भी ज़्यादा है। और सैमसंग में भी काफ़ी ज़्यादा वाइडर व्यू में आप फोटोज़ वगैरह ले सकते हो। सैमसंग थोड़ा सा ब्राइट करने में ज़्यादा लगा है और नथिंग भी यहाँ पे वीवो बहुत अच्छे तरीके से एक्सपोजर को हैंडल करता है। तो डेफिनेटली यहाँ पे वीवो जो है बहुतों को पसंद होगा, लेकिन भाई वीवो में अगर आप जूम करोगे तो देखोगे कि थोड़ा सा है जो वो ब्यूटीफाई करता है फेस वगैरह को। कलर्स वगैरह में वीवो जो बहुत अच्छे तरीके से एक्सपोजर को हैंडल किए हुए है, ये हमको काफ़ी अच्छा लगा कि वीवो जो है ब्राइट करने के चक्कर में आजकल नहीं रह रहा है। यहाँ पे सैमसंग ब्राइट कर दिया है, नथिंग भी ब्राइट कर दिया, लेकिन वीवो जो बैकग्राउंड में आप देखोगे तो ओवरऑल बहुत अच्छे तरीके से डे लाइट में लाइट्स को हैंडल किया है। इवन जो फ्लैश के साथ लिए हुए फोटोज़ है उसमें भी कहीं ज़्यादा बेहतर है वीवो। तो हम यहाँ पे क्लियरली आपको चूज़ कर सकते हैं कि वीवो जो है हर सिचुएशन में फ्रंट कैमरा में नॉर्मल मोड में तो डेफिनेटली बेटर काम करेगा। तो फ्रंट कैमरा के पोर्ट्रेट मोड में भी आपको दिख रहा होगा कि वीवो जो है मल्टीपल फ्रेम को भी, मतलब मल्टीपल लोगों को भी कितने अच्छे तरीके से हैंडल किया है। ये होता है सबसे बड़ा चीज़ आपको हैंडल कर पाना। ओवरऑल शार्पनेस में तो भाई सैमसंग बहुत बढ़िया है, एज सिलेक्शन तीनों ही फ़ोन का बहुत बढ़िया है, लेकिन यहाँ पे भी आप देखो चार लोगों को भाई वीवो ने हैंडल कर लिया, चारों लोगों को पोर्ट्रेट मोड में ले लिया, इवन जो फिंगर्स वगैरह वो भी अच्छे तरीके से हैंडल कर लिया, बाकी कोई भी फ़ोन इसको नहीं ले पाया है। तो भाई पोर्ट्रेट मोड का एज सिलेक्शन डेफिनेटली बेटर है। इस फोटो को देख के अमली हमको मारने वाली है, तो खैर जो भी रहे इसको इग्नोर करते हैं और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे भी आप देखो कि भाई ज़्यादा अच्छे तरीके से वीवो ने हैंडल किया, बस वही है फेस वेस को चिकना कर देता थोड़ा सा, ये सब चीज़ थोड़ा सा बेटर हो सकता था।
लो लाइट में वीवो जो है सबसे कम नॉइज़ के साथ पोर्ट्रेट मोड ले पाया है, बाकी फ़ोन जो है स्ट्रगल करता है बहुत ज़्यादा। फ्रंट कैमरा में वीवो को क्लियरली विनर बनाएंगे।
तो इतना देर यूज़ करने के बाद हमको एक चीज़ जो नोटिस हुआ कि भाई हम लोग को नथिंग जो है सबसे ज़्यादा हीट फील हो रहा है, मतलब सबसे ज़्यादा गर्म अभी वही है, और वीवो भी काफ़ी ज़्यादा हीट हो चुका है। जैसे अगर प्रो मोड आप शूट करते हो तो सैमसंग में अभी तक हमको कोई रॉ का ऑप्शन नहीं दिखा, आपको अगर दिखे तो ज़रूर बताना कमेंट करके। वीवो और नथिंग जो है दोनों रॉ सपोर्ट करती है, अल्ट्रा वाइड को भी सपोर्ट करती है, सैमसंग उसमें भी आपको सपोर्ट नहीं करती है। लेकिन आपको प्रो वीडियो मोड शूट करना है तो उसके लिए आपको सैमसंग ही है, बाकी दोनों फोन्स में प्रो वीडियो मोड का ऑप्शन नहीं है। वीवो में जो है माइक्रो मूवी मोड है, जिसमें काफ़ी सारा फिल्टर्स वगैरह मिल जाएगा ब्लॉगिंग वगैरह करने के लिए, प्री डिफाइंड टेम्पलेट्स मिल जाता है वहाँ पे, और काफ़ी सारा ऑप्शन भी मिल जाता है जिसमें आप अलग अलग तरीके का फोटोज ले सकते हो, जैसे double exposure, dual view mode. और ये फीचर जो है हम लोग को बाकी दोनों किसी फ़ोन में नहीं मिलेगा। वीवो में जो हम लोग फिल्टर मिल जाता है वो है स्टाइल में आप जाओगे तो काफ़ी सारा यहाँ पे फिल्टर्स मिलेगा जो कि लो लाइट में आपको काफ़ी अच्छा इफेक्ट देता है। इसका इंटेंसिटी आप कम ज़्यादा भी कर सकते हो और काफ़ी ये यूजफुल है। और इसके अलावा यहाँ पे सुपर मून मोड दिया हुआ है जिसमें आप चांद वगैरह का फोटो ले सकते हो। और ये एक्सट्रीम डार्क में आप देखोगे तो यहाँ पे वीवो सबसे ज़्यादा डिस्प्ले में आपको ब्राइट आउटपुट देता है और चार सेकंड का स्लो शटर दिखा रहा है क्योंकि भाई बाहर एक्सट्रीम डार्क है। सैमसंग जो है सबसे कम ब्राइट है, छोटा सेंसर है जिसकी वजह से, लेकिन चार सेकंड का स्लो शटर लेता है। लेकिन अगर क्लिक करें तो नथिंग जो है अप्रॉक्स एक सेकंड। Nothing Phone में बहुत लोग भूल चुके होंगे, ये ग्लिफ लाइट है जिससे आप पोर्ट्रेट शॉट्स वगैरह ले सकते हो। और वीवो में हम लोग को जो मिलता है वो हम लोग का ये ऑरा लाइट।
तो अगर वीडियोस का बात करेंगे तो ये फोर के वीडियो देख रहे हो, यहाँ पे सैमसंग जो है कलर बहुत ज़्यादा बूस्ट करता है। ये चीज़ क्वालिटी आपको अच्छा लगेगा, लेकिन सैमसंग का स्टेबलाइजेशन सबसे गंदा है। यहाँ पे फोर के थर्टी एफ पी एस सारा ही रिकॉर्ड करता है, फोर के सिक्सटी कोई भी रिकॉर्ड नहीं करता। V27 प्रो जो था वो फोर के सिक्सटी करता था, यहाँ पे V27 four K thirty ही करता है। ओवरऑल वीवो जो है ब्राइट ज़्यादा करता है। कंसिस्टेंसी और क्वालिटी के मामले में डेफिनेटली हम यहाँ पे चूज़ करने वाले हैं Nothing Phone वन को, ज़्यादा बेहतर स्टेबिलिटी वगैरह सारा कुछ के साथ देता है। कोई भी एक्सपोजर शिफ्टिंग नथिंग में नहीं है, मतलब बेस्ट क्वालिटी का ऑटो फोकस से लेके सारा कुछ का। और टेन एटी सिक्सटी एफ पी पे भी सैमसंग का स्टेबलाइजेशन गड़बड़ है और ब्राइट ज़्यादा करता है वीडियो को। तो यहाँ पे भी वीवो भी थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट कभी कभी करता है, लेकिन बहुत कम करता है, थोड़ा सा वार्म टोन हल्का सा फील होता है। ओवरऑल यहाँ पे भी हम नथिंग को ही चूज़ करने वाले हैं, लेकिन नथिंग में थोड़ा सा कभी कभी जो है वो वाइट करता है, फ्लेयर्स भी दिखता है, लेकिन क्वालिटी के मामले में यहाँ पे भी नथिंग ही बेहतर है। और थोड़ा लंबे देर तक आप देख सकते हो ये शॉट, क्योंकि भाई सबसे ज़्यादा लोग जो है टेन एटी सिक्सटी एफ पी एस ही आ, मतलब रिकॉर्ड करते हैं। और अगेंस्ट द लाइट भी सैमसंग बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता है, उस जगह पे भी आपको नथिंग और वीवो जो है ज़्यादा बेहतर तरीके से काम किया है। तो ओवरऑल आपके लिए अगर वीडियो तक अगर आपको जाना है, वीडियोज़ आप ज़्यादा शूट करते हो, तो हम रिकमेंड करेंगे कि आप, आप नथिंग ही यूज़ करो। और एक जो फ़ायदा है, लेकिन नथिंग के साथ एक नेगेटिव पॉइंट भी है, और वो फ़ायदा आप कर सकते हो जो आपको मिलेगा ten eighty P thirty F P पे। यहाँ पे ten eighty P thirty F P पे आप इस जगह पे देख रहे हो, वो है कि सैमसंग में आप कैमरा स्विच कर सकते हो अल्ट्रा वाइड पे, लेकिन यहाँ पे एक छोटा सा हमको जर्क दिखा और ऐसा लगा कि वहाँ पे फ्रेम ड्रॉप हो गया सैमसंग का और बाद बाकी वीडियोस से जो है स्लो चलने लगा सैमसंग। तो यहाँ पे कैमरा तो स्विच आप कर सकते हो, वीवो में भी कर सकते हो कैमरा स्विच, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ओवरऑल कैमरा स्विच करना है तो आपके लिए वीवो और सैमसंग ही है, नथिंग यहाँ पे स्विच ऑप्शन नहीं देता है। और ये अल्ट्रा वाइड है, यहाँ पे सिर्फ नथिंग ही है जो आपको फोर के सपोर्टेड है, क्योंकि बाकी दोनों फ़ोन जो आठ मेगापिक्सल का है और मिनिमम आपको एट पॉइंट सिक्स मेगापिक्सल चाहिए फोर के अल्ट्रा वाइड के लिए। सैमसंग जो है कलर बूस्ट कर रहा है, कहीं कहीं पे ठीक लग सकता है, लेकिन वीवो जो है बहुत लोग बोलेंगे कि नेचुरल कलर से, एक्चुअल वो नेचुरल नहीं है, बहुत ज़्यादा कभी कभी वास्ट आउट ही फील हो जाता है। ओवरऑल हमको आ, मतलब सबसे बेस्ट यहाँ पे वीडियो क्वालिटी के मामले में, मतलब वीडियोज़ में हर जगह पे हमको नथिंग जो है ज़्यादा बेहतर लगा। फोटोज़ में तो चलिए बहुत जगह पे हमको वीवो काफ़ी अच्छा काम किया था, सैमसंग भी अच्छा काम किया था, लेकिन ओवरऑल यहाँ पे नथिंग जो है बेस्ट है। और सैमसंग में ये फीचर भाई कि रियर से फ्रंट और फ्रंट से रियर आप रिकॉर्ड करने के टाइम स्विच कर सकते हो, वहाँ पे भी एक जर्क के साथ ही वो चेंज होता है। लेकिन ये सब फैसिलिटीज़ आपको जो है सैमसंग में मिल जाता है, लेकिन ये सिर्फ ten eighty P thirty F P पे है। फोर के में भी आपको मिल जाएगा फ्रंट से रियर वाला, लेकिन अल्ट्रा वाइड पे स्विच नहीं कर सकता फोर के टाइम पे।
वीवो ही है यहाँ पे जो पोर्ट्रेट वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है, और उसमें काफ़ी सारा फिल्टर्स भी है जो कि भाई किसी फ़ोन में नहीं मिलेगा, और एक बहुत बड़ा एडवांटेज बनाता है। चाहे वो फ्रंट कैमरा हो रियर कैमरा हो, दोनों में ही आपको वीवो जो है पोर्ट्रेट वीडियो सपोर्ट करता है, और ये इस फ़ोन का सबसे बड़ा एडवांटेज है। और इसमें काफ़ी सारा फिल्टर्स भी है, और इस मामले में कोई जज करना तो भाई मुश्किल काम है कि कैसा है सिलेक्शन, क्योंकि डेफिनेटली यहाँ पे आप बाकी दोनों फ़ोन्स में है नहीं, उससे बेहतर है कि आपको जो भी मिल रहा है वो बेहतर है। वैसे ओवरऑल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छा है। अभी आप फ्रंट कैमरा देख रहे हो, इसमें सैमसंग 4K रिकॉर्ड कर सकता है, वीवो जो है 4K 60 FPS तक रिकॉर्ड कर सकता है। रिजोल्यूशन के मामले में वीवो सबसे ज़्यादा है, नथिंग जो है यहाँ पे सबसे कम है। और ये ऑडियो आप सुन रहे थे हमारे तीनों फ़ोन से ही कि कैसा क्या आ रहा है। बाहर में भी काफ़ी नॉइज़ है, मतलब गाना वाना बज रहा है तो वो भी आपको पता चल रहा होगा। और डिस्प्ले का अगर बात करें तो हमको सैमसंग बहुत ज़्यादा एक्सपोज लग रहा है वीडियो, तो इस जगह पे हम वीवो अपना ब्राइटनेस डाउन कर चुकी है, मतलब बहुत ज़्यादा कम हो चुका है वीवो का ब्राइटनेस। नथिंग थोड़ा सा ठीक अभी तक रखा है और सैमसंग भी ठीक है। तो ये फ्रंट कैमरा का वीडियो टेस्ट है और ऑडियो भी आप चेक कर सकते हैं इसमें कैसा आ रहा है। और डिस्प्ले का बात करें तो सैमसंग यहाँ पे पूरी तरीके से डार्क हो चुका है, नथिंग थोड़ा बहुत विजिबल है, वीवो भी काफ़ी हद तक विजिबल, थोड़ा बहुत मतलब जो बोलते हैं एक्सट्रीम डार्क सिचुएशन में है। और हमको वो नथिंग में नॉइज़ भी काफ़ी ज़्यादा दिख रहा है। आप बताओ कमेंट करके आपको किसका जो फ्रंट कैमरा है सबसे ज़्यादा ब्राइट लग रहा है, सबसे ज़्यादा बेहतर लगता है, क्योंकि हमको यहाँ पे अगर पर्सनली हमसे चूज़ किया है तो हम यहाँ पे वीवो को चूज़ करेंगे इस क्वालिटी के मामले में। ये तो नहीं बोल सकते कि सारा फ़ोन बहुत ही अच्छा काम कर रहा है, लेकिन वीवो का थोड़ा सा ज़्यादा कैपेबल है, ये देख के तो पता चल रहा है।
तो अगर लो लाइट वीडियो का बात करें तो यहाँ पर डेफिनेटली आपके लिए जो है वीवो बेस्ट ऑप्शन है भाई, कहीं ज़्यादा ब्राइटर वीडियोस देता है। ऐसे अगर लाइट्स वगैरह हो तब तो नथिंग बहुत अच्छा काम किया था, लेकिन एक्सट्रीम डार्क में ये वीवो जो है ऑटोमेटिक नाइट मोड ले लेता है, एक्सट्रीम डार्क सिचुएशन हो अगर तो, और कम फ्रेम में ही ज़्यादा अच्छे तरीके से आपको एक्सपोजर वगैरह सारा कुछ ब्राइट करके देगा। और यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि भाई एक्सपोजर हैंडलिंग किस फ़ोन में ज़्यादा बेहतर है। सैमसंग में काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ है, ये होता है छोटा सेंसर का डिसएडवांटेज जो कह सकते हो आप। कैमरा स्विच तो भाई कर सकते हो सैमसंग और वीवो में, वो भी आप camera exposure shifting colour shifting आपको दिख ही रहा होगा। ओवरऑल हम बोलेंगे कि लो लाइट के लिए जो है वीवो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है, ज़्यादा ब्राइट वीडियोज़ देता है, ज़्यादा अच्छे अच्छे तरीके से सारा कुछ देगा। तो प्राइमरी कैमरा में तो भाई ये वीवो यहाँ पे ज़्यादा बेहतर है। तो अब बढ़ते हैं भाई अल्ट्रा वाइड। मैनुअली स्विच करने के बाद अल्ट्रा वाइड यहाँ पे क्लियरली आपको दिख गया होगा कि बड़ा सेंसर नथिंग का बेहतर रिजल्ट देगा। मतलब अल्ट्रा वाइड में आपको ऑलमोस्ट 90% सिचुएशन में आपको नथिंग बेस्ट है। इवन फोटोज़ में, वीडियोज़ में, किसी भी सिचुएशन में अगर आप अल्ट्रा वाइड यूज़ करते हो काफ़ी ज़्यादा, अगर आप फोटोग्राफर हो, यूज़ करना पसंद है, तो आपके लिए ये ऑप्शन जो है इन तीनों फ़ोन्स में तो कहीं ज़्यादा बेहतर है। ये भी नहीं बोलेंगे कि नथिंग का अल्ट्रा वाइड बहुत बढ़िया है, लेकिन इन तीनों फ़ोन में ज़्यादा बेहतर आपके लिए ऑप्शन बन जाता है। तो स्लो मोशन में भी आपको क्वालिटी के मामले में हमको नथिंग जो है ज़्यादा बेहतर लगा है और शार्पनेस और डिटेलिंग ज़्यादा अच्छे तरीके से हैंडल किया है। सैमसंग भी ठीक ठाक है, वीवो सबसे ज़्यादा यहाँ पे स्ट्रगल करता हुआ दिखा, वीवो ब्लर जैसा फील हुआ। तो ओवरऑल स्लो मोशन भी आपको 120 ट्वेंटी एफ पी एस पे अगर आप शूट करते हो तो आपके लिए नथिंग बेस्ट है।
भाई अगर हमसे पूछा है तो हम डेफिनेटली चूज़ करेंगे यहाँ पे वीवो या नथिंग को ही। सैमसंग को तो हम थर्ड पे ही रखने वाले हैं। वीवो जो है काफ़ी अच्छा काम करता है, काफ़ी ज़्यादा इंप्रूव हो चुका है। लो लाइट कैपेबिलिटी वीवो का नेक्स्ट लेवल भाई, खासकर प्राइमरी कैमरा में। लेकिन हाँ वही अगर आपको वीडियो सबसे ज़्यादा शूट करना है, ten eighty P sixty F P S सब आप शूट करते हो तो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन है भाई Nothing Phone वन। तो आप बताओ कमेंट करके आपके हिसाब से कौन सा फ़ोन गर्दा उड़ाता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।